तो जो आइडियोलॉजिकली हम लोगों ने 53 में कहा, हमने 2019 में कवर किया, उसको पूरा किया, लेकिन हम कंसिस्टेंट रहे अपने आइडियोलॉजी में। अगर हमसे पूछते थे लोग तुम्हारा इकोनॉमिक ऑर्डर क्या है, तुम्हारा इकोनॉमिक एजेंडा क्या है, मैंने कहा तुम्हारे समझ में नहीं आएगा क्योंकि तुम साइलोज में बटे हुए हो। हम समग्रता में सोचते हैं। दीनदयाल उपाध्याय ने एकात्म मानववाद दिया, उसको हमारे सरकार जब आई तो हमने अंत्योदय के नाम पर उसको इंप्लीमेंट किया, और जब मोदी जी और जब अटल जी की सरकार आई तो अंत्योदय का भी अंत जो था उसको ढूंढा गया, और जब मोदी जी की सरकार आई तो सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, इस मंत्र को लेकर के हम चले। और हम लोगों ने last man and last mile delivery, इस पर हमने विश्वास किया, इसको हम लेकर के आगे चले और इसलिए हम इस यात्रा में आगे बढ़े। ये ट्रिपल तलाक समाप्त करो, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। राजीव गांधी ने पार्लियामेंट में बिल ला करके संविधान बद-, ब-, के धाराओं को बदलने की कोशिश की। सुप्रीम कोर्ट कहता था ट्रिपल तलाक समाप्त करो। और मैं आपको बताना चाहता हूं, यहां मैं, मैं देख रहा हूं बहुत यंग स्टूडेंट्स बैठे हैं और हमारे यंग टैलेंट बैठा है। आपको शायद मालूम नहीं होगा, बांग्लादेश में ट्रिपल तलाक नहीं है, पाकिस्तान में ट्रिपल तलाक नहीं है, अफगानिस्तान में ट्रिपल तलाक नहीं है, ईरान में ट्रिपल तलाक नहीं है, सीरिया में ट्रिपल तलाक नहीं है, इंडोनेशिया में ट्रिपल तलाक नहीं है। ये सब इस्लामिक देश हैं। लेकिन हमारे भारत में Secularism के नाम पर ट्रिपल तलाक चल रहा था और मुस्लिम बहनों को मुख्य धारा से वंचित किया जा रहा था, उनको अधिकार देने का काम किया तो प्रधानमंत्री मोदी ने किया। यह हमारा आइडियोलॉजिकल कमिटमेंट। हमने nineteen ninety, nineteen eighty seven, eighteen eighty eight शायद पालमपुर का रेजोल्यूशन, एटी नाइन, 1989, हमने कहा हम राम मंदिर का रास्ता प्रशस्त करेंगे। हमारे से हमारे साथी पूछते थे राम मंदिर बनाएंगे, तिथि कब बताएंगे? मैंने कहा तिथि भी बताएंगे और मंदिर भी बनाएंगे। और 22 जनवरी को भव्य राम मंदिर बन करके तैयार हुआ, जिसका लोकार्पण प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया। इसलिए we are an ideological based party. जिस बात को हम लोगों ने कहा वो आइडियोलॉजिकल बेस्ड, और उसको आइडियोलॉजिकली हम लोगों ने प्रूव करके उसको हम आगे बढ़े। अगर हमने बात इस दृष्टि से की कि हर एक को साथ लेकर के चलना है, तो हमारी स्टेट्स आज यूनिफॉर्म सिविल कोड की तरफ अग्रसर हुई हैं।
समाज को एक करना है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास। और we are a cadre based party. अगर हम काडर बेस्ड पार्टी कहते हैं तो हमारी पिछली मेंबरशिप 18 करोड़ की हुई है। और आपको मालूम होगा कि हमारे यहाँ हर 6 साल के बाद चाहे कोई भी हो, प्रधानमंत्री जी से लेकर के राष्ट्रीय अध्यक्ष से लेकर के साधारण कार्यकर्ता, सबकी मेंबरशिप समाप्त हो जाती है और फिर से नया मेंबर बनना पड़ता है आफ्टर। और इसीलिए आपने देखा होगा 2 सितंबर को प्रधानमंत्री जी पहले सदस्य बने, उसके बाद मैं बना, फिर उसके बाद हमारे अमित भाई, हमारे राज रक्षा मंत्री जी, और फिर इस तरीके से मेंबरशिप आज 6 करोड़ क्रॉस कर गई है और 6 करोड़ हम लोगों ने 2 सितंबर से आज मेंबरशिप बन करके दिया है। तो इतना ट्रांसपेरेंट और इतने सिस्टमैटिक तरीके से हमारी मेंबरशिप का कार्यक्रम चलता है और हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन के तरफ से उसका ध्यान रखते हैं। तो जब मैंने कहा कि काडर बेस्ड है, तो काडर बेस्ड का मतलब है यह है कि आज हमारी पार्टी में 10,40,000 बूथ हैं, जिसमें से 8,40,000 बूथ पर हमारा बूथ का अध्यक्ष है और हमारी समिति है। We are the largest. हमारे 1.5 लाख हमारे, अ, अ, शक्ति केंद्र हैं जिस पर हमारा काम चल रहा है। 15,000 से ज़्यादा हमारे मंडल हैं और ये काडर बेस्ड तरीके से हम अपनी पार्टी को ग्रो कराते हैं और उसको बढ़ाते हैं। और ऑल इंडिया है, पैन इंडिया है दिस Political, अपने BJP Political पार्टी। अगर मैं बात करूं अपने मास फॉलोइंग की, तो आज लगभग 350 हमारे मेंबर पार्लियामेंट हैं, 1500 से ज़्यादा हमारे आज, अ, अ, विधायक हैं, 7000 से ज़्यादा, 7000 से ज़्यादा हमारे मेयर, जिला परिषद सदस्य, चेयरमैन, बीडीसी, ब्लॉक समिति, ब्लॉक समिति के सदस्य, ये हमारे 7000 से ज़्यादा है। We have got the maximum mass following. और सबसे बड़ी बात यह है कि आज प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी इस बात के लिए आपका आह्वान करने आई है कि हम सब लोग विकसित भारत 2047 में भारत को बनाएंगे। इसके लिए आप सब लोग मिलकर के जुड़ें और भारतीय जनता पार्टी को मजबूती प्रदान करें, यह हमारा उद्देश्य है। मैं यहां आपको यह भी बताना चाहता हूं, इकोनॉमी की लोग बात करते हैं, अब पता नहीं कुछ लोग पढ़े लिखे अनपढ़ होते हैं, मेरे समझ में नहीं आता, उनको कुछ समझ में नहीं आता। बेरोजगारी, बेरोजगारी, महंगाई, महंगाई, अपने डबल डिजिट के इन्फ्लेशन से नीचे नहीं आए 11 साल, 10 साल, वो हमको आजकल महंगाई सिखाने लग गए।
अभी देखिए, अमेरिका की अर्थनीति लड़खड़ाई हुई है, यूरोप की अर्थनीति लड़खड़ाई हुई है, ऑस्ट्रेलिया की अर्थनीति लड़खड़ाई हुई है, जापान की अर्थनीति मुसीबत में है, चाइना की अर्थनीति मुसीबत में है। इन सब का ग्रोथ रेट बिलो 5 है। और कल ही मूडीज ने कहा, पहले क्या कहा कि भारत का ग्रोथ रेट 6.6% होगा, फिर कहा 6.8% होगा, कल कहा it will go to 7.2%, seven पर, सॉरी, 7%। ये, ये हम, हमारी स्थिति आज आकर के खड़ी है। आईएमएफ बोलता है the only bright spot is India. दुनिया की एस्पिरेशंस आज भारत से जुड़ रही हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि मोदी जी के नेतृत्व में हम 11वें नंबर पर जहां खड़े थे, आज वहां से छलांग लगा करके ब्रिटेन को, जिस ब्रिटेन ने हमको 200 साल राज किया, उसको भी हमने पछाड़ करके आज हम पांचवीं बड़ी इकोनॉमी बन गए, फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गए। और in the third term of Prime Minister Modi, India is going to become the third largest economy in the world, the third largest. मैं कई बार बोलता हूं, अभी फिर से बोलूंगा उसी बात को। आप सबके हाथ में मोबाइल है, सबके मोबाइल पर पहला लिखा होता था made in China, made in Indonesia, made in Japan, made in Thailand, ऐसे नामों के अपने हमारे पास मोबाइल होते थे। आज आप उठा करके देखिए, अगर एप्पल भी होगा तो उस पर भी लिखा है मेड in India. 97% of mobile manufacturing is done in India, 97। और 10 साल पहले 92% mobile were being exported, were being imported. ये स्थिति थी। स्टील में we are from number 4, we are now number 2। हमारे गणेश जी भी टॉय के नाम पर चाइना से बन करके आते थे, जिसको हम पूछते थे। आज थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर टॉय का भारत हो गया। जिनको इकोनॉमी नहीं समझ में आती है, ये भाई बहन है ना, इनको इकोनॉमी समझ में नहीं आती। दो ही शब्द सुने हो, बेरोजगारी महंगाई, बेरोजगारी महंगाई। खुद बेरोजगार हो गए हैं और महंगाई का तो इनको क्या पता। ये दो ही बातें कहते हैं। आप बताइए, India is now third largest market in automobile, third largest. जेब में पैसा नहीं होगा तो गाड़ी खरीदोगे, जेब में पैसा नहीं होगा तो मोटरसाइकिल खरीदोगे। आज गांव-गांव में जाइए आप, मोटरसाइकिल परचेज ट्रिपल हो गया है, triple. How it is happening? This is the size of economy and this is the growth of economy which is taking place, which we have to understand. और इसीलिए आप इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कीजिए, आप देखिए आज वर्ल्ड क्लास रोड्स बन रही हैं कि नहीं बन रही हैं? Highway, elevated road, underway, flyovers, metro, ये सब बन रहा है कि नहीं बन रहा है? 10 लाख करोड़ रुपए इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च करने का तय हुआ है, मोर देन 10 लाख करोड़। और इसी, इसी 100 दिनों के अंदर 3 लाख करोड़ रुपए के इंफ्रास्ट्रक्चर पर मंजूरी प्रधानमंत्री मोदी ने 100 दिनों के अंदर कर दी। इस बात को भी याद करना चाहिए। मैं जब हेल्थ मिनिस्टर बना और मुझे 2015 में वर्ल्ड हेल्थ असेंबली में जाने को मौका मिला, तो उस समय यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज की बात बोलते थे, यूएचसी, यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज। हम सोचते थे कि हमारे देश में यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज कब आएगा, लेकिन आपको जानकर के खुशी होगी कि आयुष्मान भारत में आज दुनिया का सबसे बड़ा हेल्थ कवर प्रोग्राम, 55 करोड़ people, 40% of the Indian population, 12 crore 36 लाख परिवार, families, 40% of the Indian population who are marginally, marginal section of the society, उनको प्रधानमंत्री मोदी जी 5 लाख रुपए का हेल्थ कवर दे रहे हैं, 5 लाख रुपए का हेल्थ कवर दे रहे हैं एवरी ईयर पर फैमिली। और अभी 100 दिन के अंदर मंजूरी कर दी। 70 से ऊपर के जितने भी लोग हैं, male female, 70 and above of any economic strata, rich और poor, he will be getting a 5 lakh health cover till he breathes his last, till he breathes his last. उसको हेल्थ कवर 5 लाख रुपए का दिया जाएगा। और ये प्रोग्राम मोदी जी इसी अक्टूबर महीने में लॉन्च करेंगे। मंजूरी कैबिनेट ने उन्होंने 100 दिनों के अंदर दे दी। 6 करोड़ लोग, बुजुर्ग लोग इसमें जुड़ेंगे, चार करोड़ प-, प-, 4 करोड़ कपल्स जुड़ेंगे और total 6 crore people are going to, elderly people are going to join this. क्या ये परिवर्तन नहीं है? क्या ये हेल्थ सेक्टर में आपको जान करके प-, खुशी होगी कि स्टडीज अब ये बताती हैं कि आयुष्मान भारत जहां जहां ज्यादा लागू हुआ है वहां लोगों का बैंक का कर्जा समाप्त हो गया है and they are standing on their own. इस बात के तरीके से खड़े हो रहे हैं। ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है, ऐसे विकास हो रहा है। और उसी तरीके से अगर हम देखें, पहले ही सैंक्शन में 3 करोड़ नए आवास योजना में घर बनेंगे, यानी कोई भी भारत में कच्चे छत के नीचे नहीं रहेगा, इस बात की चिंता की गई है। फाइव, थ्री करोड़, 4 करोड़ पहले बनाए थे और 3 करोड़ अब उसमें से सैंक्शन किया है। इस तरीके से विकास के कहानी लिखी जा रही है। इसलिए मित्रों, मैं बोलना चाहूं तो मैं इस पर मैं घंटों बोल सकता हूं। अभी अगर आप अंतर्राष्ट्रीय स्थिति की बात लीजिए, आप बताइए, आज जब प्राइम मिनिस्टर मोदी जी जाते हैं क्वाड में उनका, उनका वक्तव्य वही वक्तव्य मुख्य वक्तव्य बनता है। दुनिया अब एक समय क्या था, कोई भी राष्ट्रीय अध्यक्ष आता था तो या पहले वो पाकिस्तान लैंड करता था फिर इंडिया आता था, या, या पहले इंडिया आता था फिर पाकिस्तान जाता था फिर वापस जाता था। और कूटनीति में अंतर्राष्ट्रीय डिप्लोमेटिक भाषा में क्या बोलते थे? India and Pakistan, India and Pakistan, यानी इंडिया बिना पाकिस्तान के बोला ही नहीं जाता था। आज कोई भी कूटनीतिज्ञ भाषा में इंडिया के साथ पाकिस्तान नहीं बोलता, इंडिया इज इंडिया, पाकिस्तान रह गया जहां रहना था। पहले मनमोहन सिंह जाते थे अमेरिका में तो क्या डिस्कस करते थे? डिस्कस करते थे टेररिज्म हो रहा है हमारे यहाँ, क्रॉस बॉर्डर एक्टिविटीज़ हो रही हैं, और अमेरिका में आज प्रधानमंत्री मोदी जी जाते हैं तो डिस्कशन होती है ऑन टेक्निकल नॉलेज पर हम साथ कैसे चलें। डिस्कशन होती है सेमीकंडक्टर्स पर डिस्कशन होती है, डिस्कशन होती है ग्लोबल वार्मिंग पर डिस्कशन होती है, डिस्कशन होती है एनवायरनमेंट पर डिस्कशन होती है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस पर डिस्कशन होती है, और इंडिया उसमें लीड लेता है। प्रधानमंत्री मोदी जी के वक्तव्य उसमें महत्वपूर्ण होते हैं। इसलिए आज भारत मोदी जी के नेतृत्व में आगे जिस तीव्र गति से बढ़ रहा है और हम विकसित भारत के संकल्प यात्रा को लेकर के उस 2047 में विकसित हम देखें, इसके लिए और ख़ास करके जो यंगर जनरेशन है, they are going to see 2047, for that this 5 year is very important. इसीलिए मोदी जी ने कहा यही समय है और सही समय है। और मैं ये कहता हूं कि सदस्य बनने का भी यही समय है और सही समय है। आप सब लोग BJP के पार्ट बने। लाल किले के प्राचीर से मोदी जी ने कहा कि ऐसे लाखों परिवार जिनके परिवार से कोई भी राजनीति में नहीं है, उनको पार्टी ढूंढ कर लाए और उनको मुख्य धारा में शामिल करे और उनको पार्टी ताकत दे, इस बात को कहा है और इस बात को भी हम पूरा करने के लिए पूरी ताकत से लगे हैं। इसलिए आप सबसे मेरा निवेदन है, आपने मेरी बात सुनी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन आप सब लोग सदस्य बने और सदस्य बनने के बाद आप रेफरल नंबर से दूसरों को भी सदस्य बनाएं और भारतीय जनता पार्टी को एक आप मजबूती प्रदान करें। एक बात अंत में और बोल देना चाहता हूं, आजकल एक कार्यक्रम चला है नो BJP. नो BJP मतलब K N O W, N O नहीं, K N O W, Bharatiya Janata Party को जानो। और आपको जान करके खुशी होगी कि लगभग 70 देश के राजदूत हमारे BJP के हेडक्वार्टर्स में आकर उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को समझने की कोशिश की है। आज दुनिया BJP को जानने के लिए आ रहा है। लगभग 30 के आसपास राजदूतों ने भारत के चुनाव को देखने के लिए कि भारत का चुनाव कैसा होता है, BJP का ऑफिस कैसा होता है, वॉर रूम कैसा होता है, बैकअप ऑफिस कैसा होता है, सोशल मीडिया कैसा होता है, इसको स्टडी करने के लिए बड़े-बड़े देश के राजदूत आज डेमोक्रेसी को जानने के लिए BJP के दफ्तर आ रहे हैं और उसको समझने का प्रयास कर रहे हैं। इसलिए भारतीय जनता पार्टी अंतर्राष्ट्रीय दृष्टि से भी हमारे कई प्रधानमंत्री भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में आए हैं और आज हमें खुशी है कि कोई भी अंतर्राष्ट्रीय जो गेस्ट आते हैं वो सभी guest they wish to meet also the president of Bharatiya Janata Party और वो उसको समझने का प्रयास करते हैं। ये BJP के आज, आज स्थान बना है। इसलिए मेरा आप सबसे निवेदन है कि आप सब लोग भारतीय जनता पार्टी को नहीं सिर्फ ज्वाइन करें, सदस्य भी बनाएं और एक्टिवली पार्टिसिपेट भी करें। ये आप सबसे मेरा निवेदन है। आपने मेरी बात सुनी, बहुत बहुत धन्यवाद।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।